Hi everyone, welcome back. तो गाइस आज की इस video में photoshop की क्लास नंबर दो होने वाली है। तो आज पिछली video में जो हमने सीखा था वो हमने photoshop का बेसिक इंट्रोडक्शन सीखा था। तो आज भी मैं आपको इसका जो Interface है वो इसके बारे में कुछ बताने वाला हूँ कि जो इसका Interface है वो हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हम कोई फ़ोटो ओपन कर लेते हैं। तो रिसेंट फाइल्स इसमें दे रखी है, इसी में से हम एक फ़ाइल को ओपन कर लेते हैं। जैसे ये वाली फ़ाइल है, इसी फाइल को ओपन करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर एक टॉपिक समझना है कि इसके अंदर पिक्सल्स क्या होते हैं। तो पिक्सल्स बेसिकली इसके अंदर क्या होता है, देखिए सबसे पहले हम इसको बिल्कुल जूम इन करना चाहते हैं। तो जूम इन करने के लिए क्या करना है, ऑल्ट के साथ में स्क्रॉल अप करना है हमें, तो इसको हम जूम इन कर सकते हैं। अब देखिए जैसे ही हम इस इमेज को बिल्कुल ज़्यादा जूम इन कर देते हैं तो इसमें क्या है, छोटे छोटे बॉक्सेस नज़र आएंगे। तो इन्हीं को हम पिक्सल्स कहते हैं। काफ़ी लोगों को डाउट होता है कि इसमें पिक्सल्स क्या चीज़ होती है, उनको पता नहीं होता। तो इसमें देखिए काफ़ी सारे इसमें क्या है, छोटे छोटे पिक्सल्स है, जिसमें क्या हर एक पिक्सल के अंदर अलग अलग कलर के पैलेट्स होते हैं। तो इन्हीं कलर पैलेट से मिला के हमारे पिक्सल्स बनते हैं और इन पिक्सल्स को मिला करके जो हमारी इमेज है वो बनी होती है। इसके बाद से नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो इसमें सीखेंगे हम। इसमें लेयर पैनल के बारे में मैंने आपको बताया था, लेयर पैनल यहाँ से अगर क्लोज हो जाए तो उसको आप कैसे ओपन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो इसमें सीखेंगे हम इसके अंदर वर्क स्पेस कैसे बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे अभी बिल्कुल सिंपल सा एक वर्क स्पेस बना रखा है, जिसमें सिर्फ हमारा यहाँ पर लेयर पैनल आ रहा है साइड में और यहाँ पर हमारा टूल बार आ रहा है। तो अब देखिए जैसे सबसे पहले इस फाइल को कर देते हैं क्लोज और इस photoshop के आइकन पे क्लिक करेंगे तो photoshop में आ जाएंगे हम लोग। अब देखिए विंडो में हमें जाना है और सबसे ऊपर यहाँ हमें ऑप्शन मिलेगा इसके अंदर वर्क स्पेसिस का। तो मैंने यहाँ पर यूट्यूब शॉर्ट्स के नाम से एक अपना बना रखा है जिसको मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ। अब देखिए हमें अगर डिफ़ॉल्ट करना है इसके अंदर, जो photoshop का डिफ़ॉल्ट जो इसमें Interface आता है, अगर हमें वो अप्लाई करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे असेंशियल्स यहाँ पे दिखा दिखा रखा है इसके अंदर असेंशियल डिफ़ॉल्ट। तो हमें क्या करना है, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट photoshop का जो असेंशियल Interface है वो इसमें आ जाएगा। यहाँ से क्लिक करना है और डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ये यूट्यूब शॉर्ट्स वाला रहता है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे अगर हम यहाँ पे प्रिंटिंग करते हैं तो प्रिंटिंग वाला आ जाएगा। ये सारा जो Interface आया है ये प्रिंटिंग के लिए सारे टूल्स यूज़ करते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे और भी जैसे यहाँ पे मोशन वाला है तो हम ये मोशन वाला यूज़ कर सकते हैं। और हम यहाँ पे फोटोग्राफी वाला करना चाहते हैं तो फोटोग्राफी वाला यूज़ कर सकते हैं। अगर हमें पेंटिंग करना है पेंटिंग वाला यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल सिंपल सा ही ये फोटोग्राफी वाला है। तो अब हम इसमें अपना खुद का जो वर्क स्पेस है वो कैसे बनाएंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पे अभी काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं, तो मैं अभी यहाँ पे अभी सिंपल वाला कर लेता हूँ जो कि हमारा यूट्यूब शॉर्ट्स वाला मैंने इसमें ऐड कर रखा है। इसके अलावा देखिए मैंने यहाँ पे चैनल्स को ऐड कर दिया। चैनल्स को यहाँ से हम क्लिक करके इसके साइड में लेके आएंगे, यहाँ पर लेयर पैनल आ गया। और आप चाहो तो देखिए जैसे अभी एक साथ ये ऐड हो चुके हैं, हम चाहते हैं इनको अलग अलग करना, तो यहाँ से हम क्लिक करके इसको ड्रैग करेंगे तो ये अलग अलग हो जाएगा।
और इसको उठा करके हम इसके अंदर डालेंगे तो यहाँ पर ये एक साथ भी ऐड हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे हमारा लेयर पैनल आ गया, साथ में चैनल्स आ गया। इसके अलावा देखिए हमें यहाँ पे जैसे ओपन करना है, इसके अंदर ब्रशेज ओपन करना है, तो जो भी आपको यहाँ पे चाहिए पैलेट आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। जैसे मुझे इन्फो वाला चाहिए, इन्फो वाला भी इसके अंदर ऐड हो गया। और हम चाहें तो इसके साथ में भी लगा सकते हैं और हम चाहे तो इसके नीचे भी इसको यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लेके आएंगे ये ऑटोमेटिक देखिए यहाँ पर ये एडजस्ट कर देगा इसको। और इसको हम साइड में मूव करना चाहते हैं, साइड में भी इजीली मूव कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक साथ अब तीनों चीज़ इसमें ऐड हो चुकी है। अब हम चाहते हैं जैसे हमें लेयर पैनल को अलग रखना है और बाकी जो दोनों चीज़ें हैं ये इसके नीचे लगानी है, तो यहाँ पे देखिए ऐड हो गया। अब हम चाहते हैं कि ये वाला जो हमारा Interface है ये Interface हमें ऐड करना है, हमें खुद का Interface बनाना है। तो हमें जाना पड़ेगा विंडो में और फिर हमें जाना है यहाँ पे वर्क स्पेसेस में, और यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे, इसमें न्यू वर्क स्पेस यहाँ पे ऑप्शन हमें मिल जाएगा। तो यहाँ हमें ऐड करना है न्यू वर्क स्पेसेस, इस पर क्लिक कर देना है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे जो वर्क स्पेस का जो नेम रहेगा। तो मान लीजिए मैंने इसको ऐड कर दिया राहुल के नाम से, और आपने अगर इसमें कुछ कीबोर्ड शॉर्टकट्स ऐड कर रखे हैं तो आप इन तीनों ऑप्शन को ऐड कर सकते हैं। ये ऑप्शन बाद में डिस्कस करेंगे, अभी उस पर बेसिकली टिक लगा देना हमें और फिर यहाँ से हमें इसको सेव कर देना। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने इन सब चीज़ों को यहाँ से क्लोज़ कर दिया, साथ में टूल पैलेट को भी मैंने यहाँ से क्लोज़ कर दिया। अब हम चाहते हैं कि हमें अपना वाला Interface यूज़ करना है, तो यहाँ आपको जाना है विंडोज़ में वर्क स्पेसेस में, और देखिए यहाँ पे दोबारा इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा ऐड हो जाएगा। जैसे अभी ये वाला भी सिंपल वाला है और यहाँ पे मैंने ये ऐड कर दिया तो देखिए यहाँ पे हमारा वही Interface इसमें ऐड हो जाएगा। तो इसमें सबसे ज़्यादा मैं जो Interface यूज़ करता हूँ, मैं बिल्कुल सिंपल सा ये लेयर पैनल वाला यूज़ करता हूँ सबसे ज़्यादा, क्योंकि मुझे यही यूज़फुल लगता है। लेयर पैनल यूज़ करना होता है मुझे सबसे ज़्यादा, तो मैं सिर्फ इसी पे काम करता हूँ। और बिल्कुल क्लीन Interface यहाँ पे हमें रख के काम करना चाहिए, ज़्यादा इसमें Interface का हमें भी यूज़ नहीं करना। इसके बाद जो यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले इसका जो Interface है इसमें मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा, जैसे कि स्टेटस बार क्या होता है, मेन्यू बार क्या होता है। तो देखिए सबसे पहले photoshop को जब हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे हमारा ये मेन्यू बार होता है और ये ऑप्शन बार होता है। इसके बारे में मैंने आपको पिछली video में बता दिया था। तो इसके बाद से जो नेक्स्ट टॉपिक है वो मेन्यू बार हमने समझ लिया, ऑप्शन बार समझ लिया, और इसके बाद से जो तीन टॉपिक है हमारे वो हमने पिछली video में सीखे थे। फाइल को हमने ओपन करना सीख लिया था और फाइल को हमें सेव करना सीख लिया था। और आज का जो टॉपिक है हमारा वो बेसिकली टूल्स के बारे में रहेगा, ठीक है। तो टूल्स जो हमारे आज हम दो टूल सीखने वाले हैं, एक तो हम सीखेंगे इसमें सिलेक्शन टूल और एक सीखेंगे इसमें Move Tool. तो सबसे फ़ोटो ओपन करनी है, तो फ़ोटो ओपन करने का मैंने आपको तरीका बताया था, फाइल मेन्यू पे जाना है और यहाँ से करेंगे हम ओपन, या फिर हम कीबोर्ड में control plus O button press करेंगे तो यहाँ से हम फ़ोटो को ओपन कर सकते हैं। जैसे यहाँ से हमारी ये वाली फ़ोटो है, इस फ़ोटो को सिलेक्ट किया हमने और ये देखिए फ़ोटो यहाँ पे ये ओपन हो चुकी है।
अब हमें करना है कि हम चाहते हैं कि हमें किसी एरिया को यहाँ से मूव करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम एक न्यू डॉक्यूमेंट बनाते हैं। ये हमने फ़ोटो ओपन किया है और कंट्रोल प्लस एन करके यहाँ से हम एक न्यू फोटो डॉक्यूमेंट को ओपन कर लेंगे। और हम चाहते हैं कि हमें क्या करना है, मैं चाहता हूँ जैसे ये यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है तो हम चाहते हैं टेक्स्ट को यहाँ से मूव करना है और हमें डॉक्यूमेंट पे ऐड करना है। तो सिंपली हमें क्या करना है, इसको सिलेक्ट करना है। ये हमने इसको सिलेक्ट किया और अभी देखिए इसमें सिलेक्शन हो चुका है। इसके बाद से हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो Move Tool है, तो Move Tool का काम क्या होता है, यहाँ से आप इसको क्लिक करके ड्रैग करेंगे, देखिए आप इसको इजीली आप कहीं भी मूव कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इसको जो हमने सिलेक्शन किया है इसको यहाँ से ड्रैग करके इस वाइट वाले कैनवास पे लेके आना है। तो हम करेंगे कि यहाँ से इसको उठा के ड्रैग करना है और यहाँ पर इसको लेके आना है, यहाँ पे छोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ पे इसमें आ चुका है। अब देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि यहाँ पर देखिए क्या लिखा आ रहा है इसके अंदर, ग्रे स्केल। इसका मतलब क्या है कि ये जो डॉक्यूमेंट हमने क्रिएट कर दिया ये ग्रे स्केल मोड पे है। तो देखिए दोबारा यहाँ से हम न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या लिखा है इसमें, ग्रे स्केल। तो डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पे क्या रखना है इसमें, आरजीबी, क्योंकि अगर आपका इसमें ग्रे स्केल रहेगा तो ग्रे स्केल में आपका वो ब्लैक एंड वाइट आता रहेगा। इसका साइज़ भी बहुत ज़्यादा छोटा है तो इसका साइज़ मैं कर देता हूँ 1500 विड्थ और 1500 इसकी हाइट। फिर हमें इस क्या करना है, इसको एंटर। और अगर आप चाहते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट को क्लोज़ किए बिना ही इसका फॉर्मेट जो है, जो उसका कलर मोड है वो चेंज करना है, तो आपको जाना है इमेज मेन्यू पे और फिर यहाँ से जाना है होम मोड पे। मोड पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आप यहाँ से ग्रे स्केल भी कर सकते हैं, आरजीबी करना है तो आरजीबी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आरजीबी पे है तो इसको आप कर सकते हैं, यहाँ से चेंज करना है तो। अब यहाँ पे देखिए मैंने इसको सिलेक्ट किया, अब इसको ड्रैग करके यहाँ पर लेके आएंगे तो ये ड्रैग एंड ड्रॉप हो गया। तो ये था बिल्कुल सिंपल सा हमारा सिलेक्शन टूल। अब देखिए इसमें क्या सिलेक्शन टूल में इसमें काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ होती है। अब देखिए जैसे यहाँ पे इस पर राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या इसके अलावा इसमें और भी काफ़ी सारे टूल्स आ रहे हैं। और ये जो हमारा marquee Tool है इसका शॉर्टकट की भी दिखा देगा। अगर आप इस पर कर्सर को ड्रैग करेंगे तो देखिए इसका शॉर्टकट की भी दिखा रहा है रेक्टेंगल marquee Tool, और क्या इसका यूज़ है वो भी इसमें प्रीव्यू में दिखा रहा है। ऐसे अगर हम यहाँ पे Move Tool पे क्लिक करेंगे तो Move Tool का भी शॉर्टकट दिखा रहा है, इसका शॉर्टकट भी होता है और इसका प्रीव्यू भी दिखा रहा है कि बेसिकली इसको मूव करने के लिए यूज़ करते हैं। और इसके बाद से यहाँ पे आता है हमारा इलिप्टिकल marquee Tool. रेक्टेंगल से हम बिल्कुल रेक्टेंगल में सिलेक्शन कर सकते हैं। और अगर जैसे हमने सिलेक्शन कर लिया, अब इस सिलेक्शन को क्या करना है, हमें डिलीट करना है। तो सिलेक्शन को आप दो तरीके से हटा सकते हैं। एक तो क्या करना है, हमें इस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से कर देंगे इसको डीसेलेक्ट। तो जैसे हमने सिलेक्शन किया, सिलेक्शन कर लिया हमने, और सिलेक्शन को हटाने के लिए हमें करना है इसको डीसेलेक्ट, या फिर आप इसको शॉर्टकट से हटाना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस डी करेंगे तो ये सिलेक्शन हट जाएगा। इसके बाद से आता है हमारा next tool elliptical marquee tool. इससे हम क्या कर सकते हैं, राउंड शेप में सिलेक्शन ऐड कर सकते हैं। तो अगर हमें राउंड शेप में सिलेक्शन करना है तो सिलेक्शन हो गया। इसके बाद हम इसको यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसके ऊपर लेके आ सकते हैं। हम देखिए यहाँ पे क्या है, राउंड शेप में। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसका साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो इसका साइज़ हमें छोटा करना है। तो उसके लिए हमें करना है कंट्रोल प्लस टी ट्रांसफॉर्म। तो ट्रांसफॉर्म करने के बाद देखिए अब इसका साइज़ भी हम यहाँ से छोटा कर सकते हैं।
ये इसका साइज़ जो है छोटा हो गया। अब क्या करना है, अब यहाँ पे लेयर पैनल देखिए, यहाँ पे तीन लेयर आ रही है। एक लेयर तो ये राउंड वाली है, एक रेक्टेंगल वाली थी। अब हमें क्या करना है, इनको डिलीट करना है। यहाँ से अभी हम सिंपली यहाँ से क्लिक करके इसको ओके कर देते हैं। इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से डिलीट का जो आइकन है यहाँ से क्लिक करके डिलीट। लेयर पैनल के बारे में आपको मैं अगली क्लास से बताऊंगा, तो अभी इसकी टेंशन ना ले आप। अभी हम बेसिकली बस यहाँ पे ये दो टूल समझ रहे हैं आज, एक तो सिलेक्शन टूल और एक हमारा Move Tool. तो आप सिलेक्शन कैसे हटाएंगे ये आपको आइडिया हो गया, कंट्रोल प्लस डी से सिलेक्शन को हम हटा सकते हैं। अब इसके बाद से जो हमारा नेक्स्ट टूल है, अब देखिए जैसे यहाँ से हम अगर Move Tool पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए इसमें सारे के सारे Move Tool के ऑप्शन आ रहे हैं। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं, ये हमारा marquee Tool, तो इसमें क्या marquee Tool के सारे ऑप्शन आ रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर हम Move Tool के ऑप्शंस। तो Move Tool के ऑप्शन यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन आता है इसमें ऑटो सेलेक्ट लेयर। इसकी प्रॉपर्टीज मैं आपको समझा दूँ सबसे पहले। तो जैसे हमारा ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट है, बिल्कुल खाली है, इस पर कुछ काम नहीं किया हमने। तो यहाँ से अभी हम सिंपली ब्रश से कुछ बना लेते हैं। ब्रश का साइज़ आप यहाँ से छोटा कर सकते हैं, यहाँ ब्रश का साइज़ छोटा कर दिया। और आप चाहे तो जो आपका ब्रैकेट होता है स्क्वायर ब्रैकेट ओपन से हम क्या करेंगे, साइज़ बड़ा कर सकते हैं, और स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज से हम साइज़ छोटा कर सकते हैं। ना अभी हमें करना क्या है, ब्रश से हमें इस पर कुछ ड्रॉ करना है। ब्रश का यूज अभी सिंपल है, बस यहाँ से हमने इस पर राइट क्लिक किया और यहाँ से हमने सेलेक्ट किया ब्रश टूल। अब यहाँ पे हम इसमें कलर पिक करेंगे, तो आपको बस क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। जो आप वाइट कलर का जो ये कलर आ रहा है ये होता है हमारा फोरग्राउंड कलर, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से मैंने कलर पिक किया। अब देखिए मैंने यहाँ पे इसको फेर दिया, लेकिन अब इसमें प्रॉब्लम आ रही है, काफ़ी हल्का चल रहा है, तो यहाँ से इसको फुल कर देते हैं। जो मैंने पहले यूज़ किया था वही डिफ़ॉल्ट आ रहा है। तो या आपके में जो है ये पूरा फुल मिलेगा हंड्रेड पे। अब जैसे मैंने क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे क्लिक हो रहा है और इसको मैं यहाँ पे भी मूव नहीं कर सकते। तो मूव करने के लिए हमें करना क्या होगा, एक काम करते हैं, यहाँ पे न्यू लेयर क्रिएट करते हैं। न्यू लेयर का मतलब क्या है कि यहाँ पे अभी हम अलग से काम करेंगे। अब जैसे देखिए मैंने यहाँ पे अलग से एक लेयर बनाया था, इसको इसको मूव कर सकते हैं। तो टॉपिक हमारा जो है वो इसमें ऑटो सेलेक्ट लेयर। तो जैसे मैंने यहाँ पे अभी एक लेयर बनाया था, ऐसे यहाँ पे एक और लेयर लेते हैं और यहाँ से हम क्या करेंगे, ब्रश से बना लेते हैं, कुछ और चीज़ बनानी यहाँ पे बना लेते हैं। अब देखिए मैंने इसका साइज़ बढ़ा किया। बस ध्यान रखना आपको कि ये जो हम बनाएंगे, जो भी काम कर रहे हैं, नई लेयर पे करना है। अब देखिए मैंने यहाँ पे ये दो शेप बना ली है। तो अभी देखिए जो रेड वाली शेप है ये इसके पीछे आ रही है। अभी हम इस पर क्लिक कर रहे हैं तो ईजिली ये मूव हो रहा है, और अगर इस पर क्लिक कर रहे हैं तो ये मूव हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे जैसे हमारा ये जो लेयर वन है, हम अगर इस पर क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्ट हो रहा है, और जैसे इस पर क्लिक कर रहे हैं तो ये, तो ऐसा पॉसिबल क्यों हो पा रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे इस ऑप्शन को ऑन कर रखा है। अगर आप इस पर टिक लगा देंगे तो ये ऑटोमेटिक काम करेगा। लेकिन अगर हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से अनटिक कर देते हैं। अब जैसे यहाँ पे देखिए अनटिक हो गया, ऑप्शन हमने क्लोज कर दिया। और यहाँ पर देखिए जो बड़ी वाली सर्कल की लेयर है, लेयर टू, अभी ये सिलेक्टेड है तो सिर्फ हम इसी को ही मूव कर सकते हैं, इसको मूव अप नहीं कर सकते। बेशक से हम इस पर क्लिक करेंगे, ये मूव हमारा ये वाला होगा क्योंकि यही सेलेक्टेड है। लेकिन हम क्या करेंगे, अगर हम चाहते हैं कि जो छोटे वाले सर्कल की शेप है इसको हमें मूव करना है, तो हमें पहले करना क्या होगा, लेयर वन पे क्लिक करना होगा, इसके बाद आप इसको मूव कर सकते हैं। अब जैसे इसको मूव करना है इस पर क्लिक करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर हम चाहते हैं कि जब इस पर क्लिक करें तो ये मूव हो जाए, इस पर क्लिक करें तो ये मूव हो जाए। तो बस छोटे से काम ये करना, हमें इस पर क्लिक कर देना। टिक लगाने के बाद देखिए आप इसको भी मूव कर सकते हैं, इसको भी मूव कर सकते हैं। और इसका एक और शॉर्टकट तरीका है, जैसे हमने इसको ऑफ कर दिया, अगर हम कंट्रोल बटन को दबाएंगे तो देखिए ऑप्शन हमारा ऑन हो जाएगा। जैसे मैंने कंट्रोल बटन दबाया तो ऑटो सेलेक्ट हमारा ऑफ हो गया, ऑन हो गया ऑप्शन। यहाँ पे देखिए आप ग्रुप को करेंगे सिलेक्ट या फिर लेयर को, तो अभी इसको हम यहाँ पे लेयर पे रहने देंगे क्योंकि अभी हमने भी लेयर पैनल को थोड़ा बहुत समझा है, ये अलग अलग लेयर्स पे हमने काम किया था। और अगर आप इसको बैकग्राउंड पे रख देते तो उसको मूव नहीं कर पाते, इसीलिए हमने किया क्या था, इनको अलग अलग लेयर्स पे किया था। अब यहाँ पे देखिए इसको बिल्कुल ईजी तरीके से हम यहाँ से मूव कर सकते हैं। इसको वैसे बाय डिफ़ॉल्ट इसमें ऑप्शन ऑन रहता है, ऑन करके ज़्यादा ईजी रहता है काम करना। और फिर यहाँ पे आता है हमारा शो ट्रांसफॉर्म बॉक्स। जैसे आप इस पर टिक लगाएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे मिलेगा ट्रांसफॉर्म कंट्रोल्स। इसका मतलब क्या होता है कि आप जैसे इस पर टिक लगाते हैं ये आपको यहाँ पे ये बॉक्स मिल जाएगा, जिससे आप क्या कर सकते हैं, इसको सिंपली यहाँ से क्लिक करके रिसाइज कर सकते हैं। रोटेट करना है तो आप इसको रोटेट कर भी कर सकते हैं। इसको ऑफ करना है तो यहाँ पे इस पर ऐड का निशान है, इस पर ओके कर देंगे तो ये हट जाएगा। इसके बाद जो हमारा ऑप्शन है ये हमारे होते हैं इसके अंदर, जैसे आप इसको इसको सेंटर में करना है तो सेंटर में कर सकते हैं। अब देखिए जैसे मैं सेंटर में करूँगा, मैं सेंटर में हो गया। तो इससे इसको यूज़ करने से पहले हमें एक काम और करना पड़ेगा। जैसे अभी हम इस वाले लेयर को अभी यहाँ से हाइड कर देते हैं, ये जो आँख का निशान है यहाँ से इसको हाइड कर देते हैं। अब हमें करना है क्या, हम चाहते हैं इसको बिल्कुल सेंटर में करना है, जो जो हमारा कैनवास है इसके सेंटर में लाना है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, इसमें हम क्या करेंगे, सेलेक्ट ऑल। सेलेक्ट ऑल का शॉर्टकट भी है कंट्रोल प्लस ए। अब देखिए हमारा पूरा का पूरा कैनवास सेलेक्ट हो गया। फिर हमें जाना है Move Tool पे और यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको सेंटर, और यहाँ से भी सेंटर कर सकते हैं। बाकी इसमें और भी सेंटर के ऑप्शन है, जैसे आप इसको टॉप में कैसे करेंगे, बॉटम पे कैसे करेंगे, वो सारे ऑप्शन हम इसमें बात। तो आज की video में सिर्फ इतना ही। अगली video में हम बाकी के टूल्स के ऑप्शन सीखने वाले हैं और ये जो आज हमने ऑप्शन सीखे हैं ये सारे आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करने हैं। और कुछ भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगा।
On our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.